हलो दोस्तों दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं Candid V3 टाबलट की बारे में Candid V3 एक वैजाइनल टाबलट है जिसको महिलाओं में वैजाइना में फंगल इंफेक्शन हो जाने पर यूज किया जाता है जब महिलाओं में वैजाइना में खुजली होती है जलन होती है लाल हो जाता है या वाइट डिश्चार्ज होता है ऐसी कंडिशन में डॉक्टर Candid V3 टाबलट को प्रिसकाइब करते हैं यह एक क्लो ट्रिमाजोल टाबलट है जो तीन गोलियों की पैकिंग में आती है और इसका प्राइज है 77 रुपीस यह मैं आपको बता देना चाहता हूं कि कंडिट V3 एक ओरल टाबलट नहीं है इसलिए इस टाबलट को मुझ के द्वारा नहीं लिया जाता है बलकि इसको ब ट्राइक पर विधी दी गई है किस तरह से महिलाओं को इस टाबलट को उपयोग इसके द्वारा करना है कि यहां पर इसके दो पार्ट है जब इसके बाहर वाले पार्ट को यह आप खेचेंगे और टाबलट को आपको इसके अंदर रखना है एक टाबलट निकाल की इसमें स तो अंदर की तरह पुष्ट करेंगे तो टाबलेट इसमें से बाहर निकल जाएगी और वैजाना में चली जाएगी यहां पर यह बताया गया है कि आपको किस तरह से Candid V3 टाबलेट का उप्योग करना है टाबलेट को वैजाना में रखने के बाद इसको अच्छे से साफ पानी से साफ कर लेना है वैसे तो Candid V3 एक बहुत ही सुरक्षित दवाई है लेकिन फिर भी कभी-कभी कुछ मैलाओं में वैजाना में इंफेक्षिन होना या प्रिटेशन होना ऐसी कुछ समस्य है दिखी गई है वाप में जलन हो सकती है अगर ऐसा कुछ होता है तो आपको डॉक्टर को बता देना चाहिए इसलिए प्रेगनेशी के दौरान होने वाले वाइजानल इंफेक्षिन में भी क्यांड़ किया सकता है अगर आप प्रेगन्ट है या बच्चे को इस्तंपन कदा रहे हैं तो आपको डॉक्टर को बता देरा चाहिए अगर जिसका उप्योग मैलाओं में होने वाले वेजाइलन इंफेक्शन में किया जाता है और इसके बहुत ही अच्छे रिसल मिलते हैं जनरली वेजाइलन इंफेक्शन तीन दिन में तीन टाबलेट के उप्रोग द्वरा ठीक हो जाता है आपको एक tablet रोज रात को यूज करना है और ऐसा तीन दिन तक करना है और अगर तीन दिन यूज करने के बाद भी आपका infection ठीक नहीं होता है तो आपको डॉक्टर से संपकरना है और डॉक्टर आपको सच्छिस करेगा कि इसको उपयोग करना है या कोई और treatment start करना है मैं ऐसा करता हूँ आपको Candid V3 Tablet के बारे में जानकारी अच्छी लगी होगी अगर जानकारी अच्छी लगी है उप्योगी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और मेरे चैनल आपका अपना फार्मेसिस को सब्सक्राइब भी कर दिजी दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद